आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
आपके सामने गुणा के तीन सवाल हैं। देखिए, हम बिना एक्चुअल कैलकुलेशन किए, बिना लंबी गुणा किए इनको कैसे हल करते हैं। इसका जो आंसर आएगा सात तीन दो चार दो छः सात पाँच। आप कैलकुलेट ज़रूर कीजिएगा, कैलकुलेटर से देखिए क्या यही आंसर आ रहा है। इसका आंसर जो होगा छः आठ छः तीन एक तीन, इसको भी ज़रूर चेक करें। इसका जो आंसर आएगा दो चार सात पाँच। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को इतनी लंबी कैलकुलेशन इतनी आसान तरीके से कैसे कर दी जाती हैं उनका तरीका बताने जा रहा हूं। तो देखिए चलते हैं। आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel jogi sir ki pathshala में। इन वीडियोस में मैं आप लोगों को वैदिक गणित से संबंधित कैलकुलेशन, जोड़ घटा गुणा, ये सारी विधियां सिखाऊंगा, जिसका आज हम फोर्थ पार्ट कर रहे हैं। इस फोर्थ पार्ट में मैं आप लोगों को नौ से निन्यानवे से नौ सौ निन्यानवे से नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे से, मतलब जिसमें सभी नौ के अंक हों, उन संख्याओं से कैसे गुणा किया जाता है वो बता रहा हूँ। चलिए पहले हम नौ से करते हैं। इसका जो फार्मूला है वो है एक न्यूनेन पूर्वेन, ये इसके सूत्र का नाम है वैदिक मैथमेटिक्स में। अब देखें, मान लीजिए मुझे सात को नौ से गुणा करना है, तो आपने क्या करना है, जो ये है इसमें से एक अंक कम कर दीजिए। सात से पहले क्या होता है, छः होता है, और अब नौ में से छः घटा दीजिए, कितना हो गया, तिरसठ। सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री होते हैं, सात नौ में तिरसठ। यहाँ पे चलते हैं, मान लीजिए मुझे सेवेंटी सिक्स को नाइन्टी नाइन से गुणा करना है, तो मैंने क्या बताया आपको, एक कम कर दीजिए, एक न्यून, एक कम कर दीजिए, कितना हो जाएगा, पचहत्तर। आपने इसमें से ये वैल्यू क्या कर देनी है, माइनस कर देनी है। तो मैं माइनस करूंगा, नौ में से सात दो, नौ में से पाँच गया चार, तो आपका आंसर पचहत्तर चौबीस। कितनी आसानी से सब निकल रहे हैं। यहाँ पे मान लीजिए हमने तीन पाँच चार को तीन सौ चौवन को नौ सौ निन्यानवे से गुणा करना है, तो बड़ा सिंपल सा क्या करेंगे आप, तीन पाँच तीन इसमें से कम कर दिया, फिर क्या, नौ में से तीन छः, नौ में से पाँच चार, नौ में से तीन छः। बड़ी आसानी से ये सम सोल्व हो रहे हैं। इसके बाद एक तीन दो छः गुणा में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। क्या करना है, वन थ्री टू फाइव, इसमें से कम किया, नौ में से एक आठ, नौ में से तीन छः, नौ में से दो सात और नौ में से पाँच गया चार। तो आपने बिना लंबी कैलकुलेशन किए इन चीज़ों को इतनी आसानी से हल कर दिया है। अब इसमें सपोज कीजिए अगर हमें यहाँ पे छिहत्तर की बजाय सात गुणा में नाइन्टी नाइन हो जाता, सात गुणा में नाइन्टी नाइन, फिर आपने क्या करना है, ये दो अंक नहीं है तो आपने यहाँ पे जीरो सात लगा लेना है। फिर क्या करेंगे हम, जीरो छः और निन्यानवे में से छः को क्या कर देंगे आप, माइनस कर देंगे। नौ में से नौ, नौ में से छः गया तीन, ये दो अंक बना लिए हमने। इस चीज़ का आप स्पेशल ध्यान रखेंगे। एक और कर लेते हैं, इसमें कर लेते हैं। मान लीजिए मुझे 85 को 999 से मल्टीप्लाई करना है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे शून्य लगा लूंगा। पहले तो हमने इसमें से एक कर, एक कम करेंगे तो कितना हो जाएगा, 84 हो जाएगा, फिर 9 1 और 5 आपका आंसर हो जाएगा। एक इसमें से भी कर लेते हैं, तीन सात पाँच गुणा में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, क्या करेंगे, शून्य लगा लेंगे, जीरो थ्री सेवन फोर, नौ में से नौ में से तीन छः, नौ में से सात गया दो और नौ में से चार गया पाँच। बहुत ही आसानी से हमने इनको हल कर लिया। अब इसके अलावा भी यहाँ पे हमारे पास दो अंक हैं, यहाँ पे एक अंक था। अगर इसका उल्टा हो जाए इकहत्तर गुणा में नौ, यहाँ पे हमारे पास ये दो डिजिट है, ये हमारे पास एक डिजिट है। पहले उसमें हमारे पास यहाँ पे दो अंक थे, यहाँ पे एक अंक था। अब की बार अगर हम इसको उल्टा कर लेते हैं तब आपने क्या करना है, देखिए इसके दो तरीके हैं, दो तरीके से आप सोल्व कर सकते हो। क्या करें, या तो इसमें से पहले की तरह हमने क्या किया, एक अंक कम कर लिया, सत्तर हो गया। उसके बाद आपने ये जो वैल्यू है नाइन एज इट इज लिख दीजिए और उसमें से जो ये अंक बचा सत्तर आप उसमें से माइनस कर दीजिए। क्या हो जाएगा, नौ, दस में से सात गया तीन और छः सौ उनतालीस। इसका एक तरीका और बता देता हूँ, वो क्या है, इकहत्तर गुणा में नौ, आपने क्या करना है, जितने नाइन से आपने गुणा की है, एक से, दो से, तीन से, यहाँ पे एक नौ से है तो एक ही शून्य लगा दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा सात सौ दस, और ये वाला पूरा का पूरा अंक इसमें से माइनस कर दीजिए। इसमें से माइनस करेंगे, दस में से गया नौ, फिर दस में से सात गया कितना हो जाएगा तीन और छः, दोनों से आंसर सेम आएगा, दोनों ही आसान है। इसमें क्या किया था मैंने, अंक घटाया, ये वाली वैल्यू एज इट इज लिखी और जो बच गया था उसमें से हमने क्या माइनस कर दिया। एक और कर लेते हैं, मान लीजिए हमारे पास पाँच तीन को हमने नौ सौ निन्यानवे से गुणा करना है, तिरपन को नौ सौ निन्यानवे से। फिर हम क्या करेंगे, पहले तो एक अंक कम करें, बावन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जितने भी नाइन हैं वो आप एज इट इज़ लिख दीजिए। और क्या करोगे, बावन इसमें से फिफ्टी टू हमने माइनस कर दिया, सात चार नौ दो पाँच, बावन नौ सौ सैंतालीस आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से चाहे आपके नाइन ज़्यादा हों, इसमें अंक ज़्यादा हों, चाहे आपके इस तरफ ज़्यादा अंक हों, तो आप बड़ी आसानी से इनको गुणा कर सकते हैं। और ये कौन सा सूत्र है, एक न्यूनेन पूर्वेन, मतलब जो अंक दिया हुआ है उससे एक न्यून कर दीजिए, उससे एक पहले वाला अंक ले लीजिए। तो बहुत ही आसान तरीका था ये, बड़ी आसानी से आपने इन चीज़ों को सीखा। और मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, ये जो चीज़ें हैं, जो वैदिक मैथमेटिक्स है, आजकल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में बहुत बहुत काम आने लगा है। वहाँ पे आपको एक टारगेट दिया जाता है, आपके 200 क्वेश्चन हैं, आपको 120 मिनट्स में पूरे करने हैं, 120 में 200 क्वेश्चन करने हैं, तो आपके लिए आपकी जो कैलकुलेशन है वो फास्ट होनी चाहिए। और बहुत जगह ऐसी चीज़ें आती हैं वहाँ पे आप देखते ही आप उनका आंसर निकाल सकते हैं। तो जितने भी पेरेंट्स देख रहे हैं अपने बच्चों को ज़रूर दिखाएं, जो बच्चे देख रहे हैं उनके लिए भी आप घर पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किया करें, ताकि ये चीज़ें जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप उनको एकदम से आसानी से हल कर सकें। तो इस वीडियो में इतना ही। हमारे जो वैदिक मैथमेटिक्स की हम सीरीज चला रहे हैं, आप आपके सामने जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।